हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. Friends, Maharashtra state के कुछ डाउट्स आपके हैं, जैसा कि महाराष्ट्र स्टेट का आप सभी को पता है कि सेकंड राउंड का सिलेक्शन लिस्ट जो है वो रिलीज हो चुका है। सिलेक्शन लिस्ट रिलीज होने के बाद छात्रों के कई कमेंट्स आ रहे हैं, जो कि छात्र मुझसे काफ़ी कमेंट्स किए, एसएमएस मेल किए हैं कि सर कुछ डाउट्स हैं उनको क्लियर कर दीजिएगा। तो आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर करने वाला हूं कि जिन छात्रों को एडमिशन मिल गया है तो उन्हें क्या करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स बात आती है कि जिनका अपग्रेड हो चुका है उनको क्या करना होगा। तीसरा ये है फ्रेंड्स कि अपग्रेड जिनका नहीं हुआ है वो क्या करें छात्र। Mop up round के बारे में भी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, महाराष्ट्र स्टेट का Mop up round. तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि सेकंड राउंड का सिलेक्शन लिस्ट जो रिलीज हो चुका है उन छात्रों को तो पता ही होगा कि उनका 18 दिसंबर लास्ट डेट है कि उनको कॉलेज में जाकर एडमिशन लेना अपना, और उनका जो रिटेंशन फॉर्म होता है, स्टेटस रिटेंशन फॉर्म, उसको सबमिट करना 18 दिसंबर शाम 5 बजे आपके लिए लास्ट डेट है, जाकर के विजिट कर सकते हैं और एडमिशन जिनको लेना है वो जाकर एडमिशन ले सकता है। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आपको फाइनल कट ऑफ के बारे में भी पता चल चुका होगा, हालांकि मैं भी आपको बता चुका हूं कट ऑफ के बारे में कि क्या कट ऑफ गई हुई है, कितने कितने मार्क्स पर छात्रों को कॉलेज अलॉट हो चुके हैं। चैनल पर जाकर नहीं देखा तो वीडियो को देख लीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एक एक करके सभी डाउट्स आपके जो हैं वो क्लियर करने वाला हूँ। तो यहाँ पर बात आती है पहली कि जिनको एडमिशन मिल चुका है वो छात्र क्या करें, जिनका सेकंड राउंड की जो लिस्ट है रिलीज हुई थी सिलेक्शन लिस्ट, उसमें उन छात्रों का नाम है तो उनको क्या करना है। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किया वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दें, जिससे सभी स्टूडेंट्स को पता चल सके। तो देखिए फ्रेंड्स, जिन छात्रों को एडमिशन मिल गया है, सिलेक्शन लिस्ट उन छात्रों की रिलीज हो चुकी है, उनको क्या करना होगा। उनको करना कुछ नहीं होगा, 18 दिसंबर शाम 5 बजे से पहले जाकर के एडमिशन ले लें, रिटेंशन फॉर्म होता है उसको फिलअप कर दें, जाकर के भर के दे दें। और उसके बाद आपको अगर जितने भी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वगैरह होते हैं वो सभी डॉक्यूमेंट्स जाकर के वहाँ पर जो है अपना वेरीफाई कराइएगा। डीडी वगैरह होता है उस डीडी वगैरह को भी सबमिट कीजिएगा जाकर के। उसके बाद आपका जो, जो अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप अपना कास्ट सर्टिफिकेट जाकर के दीजिएगा वहाँ पर, और कास्ट वैलिडेट सर्टिफिकेट जाकर के दीजिएगा, जो कि आपको सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद फ्रेंड्स बात आती है कि अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं होता है, ठीक है, तो कोई बात नहीं, आपके पास एक दो दिन का, चार छः दिन का टाइम दे दिया जाएगा, लेकिन आप टाइम से पहले जाकर के 18 दिसंबर शाम 5 बजे से पहले जाकर के अपना एडमिशन जरूर ले लें। अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो आपको समय मिल जाएगा, उस कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और किसी छात्र का गैप है तो वो गैप सर्टिफिकेट भी दे दीजिएगा जाकर, और गैप सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है तो आपको समय मिल जाएगा, कोई इतना इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स नहीं है।
आपको गैप सर्टिफिकेट के लिए टाइम भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये है आपके लिए कि जिनको एडमिशन सिलेक्शन लिस्ट मिली, नाम है सिलेक्शन लिस्ट में, तो वो उनको क्या करना है ये भी मैंने आपको बता दिया। अब सेकंड डाउट्स ये है छात्रों का कि जिनका अपग्रेड हुआ है, ठीक है, जिन्होंने फर्स्ट राउंड में जिन छात्रों को कॉलेज अलॉट हो गया था, सेकंड राउंड में भी उन्होंने फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज अलॉट हुआ उन्होंने अपग्रेड में अपनी सीट को डाल दिया था फर्स्ट राउंड में, लेकिन उनको सेकंड राउंड में कोई दूसरा कॉलेज अलॉट हो गया तो उनको क्या करना है, अपग्रेड उनका हो चुका है तो उनको क्या करना है। तो देखिए उनको करना यह है कि जो आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ था, यानी प्रीवियस कॉलेज आपका जो है जिसमें आपने अपग्रेड किया था, उस कॉलेज में जाइएगा, अपने प्रीवियस ईयर सॉरी प्रीवियस ईयर नहीं, प्रीवियस कॉलेज में जाइएगा, जो आपको पहले कॉलेज मिला था फर्स्ट राउंड में उसमें जाइएगा। प्रीवियस ईयर कॉलेज में जा प्रीवियस कॉलेज में जा करके आपको जितने डॉक्यूमेंट्स आपने वहाँ पर ओरिजिनल वगैरह डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए थे, उस सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको सबसे पहले तो कलेक्ट करना है, अपने सभी डॉक्यूमेंट्स ले लेने हैं। उसके बाद आपको 1500 का आपको वहाँ पर फ़ी देना होगा। देने के बाद आपने जो डीडी दिया है वो डीडी भी आपको ले लेना है, वापस कलेक्ट करके कलेक्ट कर लेना है अपना डीडी। और उसके बाद आपको जो नया कॉलेज अपग्रेड होने के बाद मिला है सेकंड राउंड में, उस कॉलेज में जाना है, न्यू कॉलेज में जो आपको मिला है उस न्यू कॉलेज में जाना है, अपना एक नया डीडी जो जो कॉलेज है आपका उस कॉलेज के नाम का नया डीडी बनवाना है। डीडी बनवाने के बाद जो डॉक्यूमेंट्स सबमिट होते हैं, हालांकि आपको पता तो चल ही गया होगा क्योंकि फर्स्ट राउंड में जो आपको सीट मिली थी उसमें आपने कॉलेज में क्या प्रोसेस रहा था, कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगे थे, आपको पता चल चुका होगा। तो सभी डॉक्यूमेंट्स ले जाइएगा, उसके बाद अपना डीडी वगैरह भी वहाँ पर सबमिट कर दीजिएगा। तो जिन छात्रों को अपग्रेड हो चुके हैं, छात्रों को दूसरा कॉलेज मिल गया है, उनको तो बस ये करना है, प्रीवियर प्रीवियस ईयर जो प्रीवियस कॉलेज आपका है उसमें जाना है, सभी डॉक्यूमेंट्स ले लेने हैं, 1500 आपको फ़ी दे देनी है, डीडी कलेक्ट कर लेना है, फिर नए कॉलेज में जाकर अपना डीडी वगैरह सबमिट कर कर डॉक्यूमेंट सबमिट करके एडमिशन ले लेना है। तो ये तो आपका रहा अपग्रेड हुआ उन छात्रों का। अब बात आती है थर्ड पर कि जिन छात्रों को कॉलेज सॉरी अपग्रेड नहीं हुआ, ठीक है, यानी कि जिन्होंने अपग्रेडिंग में डाल दिया था तो उनका अपग्रेड नहीं हुआ, तो वो क्या करें, तो उनको करना कुछ नहीं है। जिनका अपग्रेड नहीं हुआ उनको कुछ नहीं करना है, बस उनको ये करना है कि वो देखिएगा, उनको दोबारा से कॉलेज जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। मान लीजिएगा आपको जो फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हुआ तो आपने अपग्रेड में डाल दिया था सीट, तो अपग्रेड में डालने के बाद आपको सीट अपग्रेड नहीं हुआ, आपका कॉलेज अपग्रेड नहीं हो पाया सेकंड राउंड में, तो उनको कुछ नहीं करना है, केवल वेट करना है Mop up round का, ठीक है। हालांकि Mop up round के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो Mop up round का आपको वेट करना है, Mop up round के में भी आपको पार्टिसिपेट करना है, कोई फीस वगैरह नहीं लगेगी क्योंकि फर्स्ट राउंड में आपको सी फीस दे दी है और अपग्रेड में आपने सीट डाल दी तो आपको फीस वगैरह की कोई आवश्यकता नहीं होगी।
तो आपको Mop up round का वेट करना है। जब भी आपका Mop up round स्टार्ट होगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। हालांकि 20 दिसंबर से पहले Mop up round स्टार्ट नहीं होगा, वो इसलिए नहीं होगा क्योंकि 18 दिसंबर इसकी लास्ट डेट है आपकी सेकंड राउंड एडमिशन प्रोसेस की। तो 18 दिसंबर के बाद ही आपका नोटिफिकेशन वगैरह आएगा, जो कि 20 दिसंबर मान के चलिएगा आप एक एक्सपेक्ट डेट, ठीक है। उसके बाद आपका Mop up round में अगर कॉलेज दूसरा मिल जाता है, ठीक है, तो आपको वही प्रोसेस करना है जो कि मैंने आपको बताया था इस सेकंड क्वेश्चन के लिए कि जिनको कॉलेज जो प्रीवियस कॉलेज आपका है उसमें डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करना है सभी, और जो फी वगैरह रहती है चार्ज वगैरह 1000 कुछ वो आपको देना है, डीडी कलेक्ट कर लेना है। फिर आपको Mop up round के बाद जो अपग्रेड सीट होगा उसमें आपको जाकर के डीडी वगैरह देना है, एडमिशन प्रोसेस में पूरा कंप्लीट करना है। तो ये आपको करना है, अपग्रेड वाले कुछ ना करें, Mop up round का वेट करें, ठीक है। लेकिन आप बात करें यहाँ पर Mop up round किस तरह से होगा, क्या होगा इस Mop up round में, तो देखिए फ्रेंड्स, Mop up round के बाद भी एक राउंड होता है जिसे हम स्ट्रे वैकेंसी राउंड बोलते हैं। हालांकि स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में मैं इन्फॉर्म कर चुका हूँ, मैंने आपको बता दिया है, चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख लीजिएगा, आज ही वीडियो अपलोड किया है मैंने, पूरा प्रोसेस बताया है आपको स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में कि किस तरह से कंप्लीट होता है, कौन कंडक्ट करवाता है स्ट्रे वैकेंसी राउंड को, किस तरह से सीट अलॉट होती है, वो मैंने आपको बता ही दिया है। और उसके बाद रहा आपका Mop up round, तो Mop up round देखिएगा ये स्टेट लेवल करवाता है आपका Mop up round, ठीक है। सभी स्टेट का अलग अलग होता है, एक होता है आपका ऑल इंडिया कोटा से जो कि एमसीसी कराता है उसका, और बकाया सभी स्टेट अलग अलग कराता है अपना Mop up round. तो Mop up round में वही कैंडिडेट एलिजिबल रहेंगे जिनको फर्स्ट राउंड में कॉलेज नहीं मिला है, सेकंड राउंड में भी कॉलेज नहीं मिला, तो वो सभी कैंडिडेट Mop up round के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। उसके बाद जिन छात्रों को कॉलेज मिल गया है लेकिन एडमिशन ले लिया है, लेकिन उन्होंने रिटेंशन फॉर्म जो आपका होता है स्टेटस रिटेंशन फॉर्म, वो सबमिट नहीं किया है, फिर भी आप एलिजिबल हैं। अगर आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म सबमिट कर दिया है कॉलेज में जाकर तो आप एलिजिबल नहीं हैं Mop up round के लिए। लेकिन अगर आपने स्टेटस रिटेंशन फॉर्म सबमिट नहीं किया है, कॉलेज में रिपोर्ट कर लिया जाकर के, तब आप इसके लिए एलिजिबल हैं। क्योंकि स्टेटस रिटेंशन फॉर्म का मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, ये एक बहुत महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स हो जाता है। ये इस चीज़ का आप ऐसे मान के चलिएगा कि आप एक शब्द शपथ दे रहे हैं कि मैं एडमिशन ले रहा हूँ पूर्ण निष्ठा से, ठीक है। तो अगर आप स्टेटस रिटेंशन फॉर्म सबमिट कर देते हैं तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे Mop up round के लिए। उसके बाद ऐसे सभी कैंडिडेट जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किए थे किसी भी राउंड में, तो वो भी एलिजिबल हैं। और ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने किसी कॉलेज में एडमिशन ले लिया जा करके तो वो एलिजिबल नहीं है। रिटेंशन फॉर्म सबमिट कर दिया है, वो भी एलिजिबल नहीं रहेंगे Mop up round के लिए। और उसके बाद आपने क्लास ज्वाइन कर रखे हों या आप एडमिशन जो है नहीं लेना चाहते हो, जैसे आपका सेकंड राउंड में, तो आप जाकर के अगर चाहते हो कि अपग्रेड में हमारी सीट पड़ जाए तो सेकंड राउंड में जो आपको सीट अलॉट हुई है उसे अपग्रेड में डाल दीजिएगा, आपको Mop up round में नेक्स्ट कॉलेज मिल जाएगा। हालांकि स्टेट राउंड कराता है आपका जो राउंड होता है Mop up round, वो आपका महाराष्ट्र स्टेट ही कराएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको कुछ इसका प्रोसेस रहता है। और जिन छात्रों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया है पहले फर्स्ट और सेकंड राउंड में, तो वो छात्र रजिस्ट्रेशन नया नहीं करें, उनका वही रजिस्ट्रेशन काम करेगा। उसमें आप नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जब जब आपने किसी राउंड में रजिस्ट्रेशन ना किया हो तब, ठीक है। तो ये इन्फॉर्म करना था मुझे, और इसके अलावा कोई भी क्वेश्चन आपका हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा।